नमस्कार, मैं अंजलि मिश्रा, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। आपको बता दें कि Supreme Court में एक बार फिर से collegium system का मुद्दा उठाया गया है। एक बार फिर से collegium system को लेकर Supreme Court और सरकार के बीच में तकरार जो है नजर आ रही है। Supreme Court में collegium system को लेकर लगातार सुनवाई की जा रही है। गुरुवार को यानी आज इस मामले में जब सुनवाई हुई तब कोर्ट केंद्र से खासा नाराज दिखाई दी, जैसा कि एक बार पहले भी वो दिखाई थी जब कानून मंत्री kiran rijiju ने collegium system को लेकर बयान दिया था। कोर्ट ने दो टुक ये कहा कि जब तक कॉलेजियल सिस्टम है तब तक सरकार को भी उसे ही मानना होगा। सरकार इस बाबत अगर कोई कानून बनाना चाहती है तो बनाए, लेकिन कोर्ट के पास उनकी न्यायिक समीक्षा का अधिकार है। इस बात पर भी जोर दिया गया कि सरकार में बैठे मंत्रियों को collegium system पर बयानबाजी करने से बचना चाहिए। तो ये collegium system जो है उस पर बयानबाजी, अ, करने से भी मनाही एक तरह से आप कह सकते हैं कि निकले मिले। तो आप, अ, सोच रहे होंगे कि आखिर कोर्ट में इतनी नाराजगी केंद्र से क्यों है, इसको भी समझिए। जस्टिस संजय किशन कौल ने कहा कि सरकार Collegium की सिफारिशों को दो दो तीन तीन बार वापस पूर्ण विचार के लिए भेजती है, जबकि सरकार उस पूर्ण विचार के पीछे कोई ठोस वजह भी नहीं बताती। इसका सीधा मतलब तो यही है कि सरकार उनको नियुक्त नहीं करना चाहती। यह Supreme Court के फैसले की भावना के खिलाफ है। जस्टिस कौल ने कहा कि केंद्र सरकार ने Collegium के भेजे नामों में से 19 नाम की फाइल वापस भेज दी है। पिंग पोंग का ये बैटल कब सेटल होगा आप सोच रहे होंगे, तो इसके बारे में भी हम आपको बता देते हैं। जब हाई कोर्ट Collegium ने नाम भेज दिए और Supreme Court Collegium ने भी उनको अपनी मंजूरी दे दी, तो फिर दिक्कत कहाँ है? इस पूरी प्रक्रिया में कई कारण और आयाम होते हैं, कुछ नियम है। जस्टिस कौल ने कहा कि जब आप कोई कानून बनाते हैं तो हमसे उम्मीद रखते हैं कि उसे माना जाए। वैसे ही जब हम कुछ नियम कानून बनाते हैं तो सरकार को भी उसे मानना चाहिए। अगर हर कोई अपने ही नियम मानने लगेगा तो फिर सब कुछ ठप पड़ जाएगा। उन्होंने आगे ये भी कहा कि आप कह रहे हैं कि अब तक मेमोरेंडम ऑफ प्रोसीजर यानी एमओपी का मसला भी अटका पड़ा है, उस पर कोई काम आगे नहीं बढ़ा।
आप कह रहे हैं कि आपने इस बाबत चिट्ठियां भेजी है, हो सकता है सरकार ने कुछ मुद्दों पर नजरिया साफ करने या बदलाव की गरज के लिखा पढ़ी की हो। एमओपी में बदलाव या सुधार की बात है, इसका मतलब कोई तो एमओपी है, ऐसे नहीं है कि कोई एमओपी ही है ही नहीं। एमओपी का मसला तो 2017 में ही निपट गया था, तभी तय हो गया था कि सरकार एमओपी में बदलाव या सुधार के सुझाव दे सकती है, कोर्ट उसमें समुचित सुधार करेगा। कोर्ट के इन तर्कों पर अटॉर्नी जनरल ने कहा कि हमें ऐसा नहीं जचता, कुछ और फाइल जो है ट्यूनिंग होनी चाहिए, जरूर होनी चाहिए। इस पर जस्टिस कौल ने कहा कि सरकार सुझाव दे सकती है, लेकिन ये कॉलेजियम के ऊपर है कि वह उसे माने या ना माने। लेकिन हमारी चिंता आपके सुझाव के पैरा दो को लेकर है। इसमें कहा गया है कि अनुच्छेद 224 को भी एमओपी का हिस्सा बनाया जाए, लेकिन पिछली सुनवाई में तब के अटॉर्नी जनरल के के वेणुगोपाल ने सरकार के लिए समय मांगा था, तो हमने न्यायिक आदेश के जरिए समय दे दिया था। उस आदेश में भी मौजूदा एमओपी का जिक्र है। अब आप सोचेंगे किन मुद्दों पर विवाद है और कोर्ट का इस पे क्या तर्क है, इसके बारे में भी हम आपको बताते हैं। कोर्ट ने कहा कि इस विवाद को टाला जा सकता है, सरकार इसका उपयुक्त हल निकाले। अटॉर्नी जनरल आर वेंकटरमणि ने कहा कि वो सरकार से बात कर किसी सर्वमान्य हल के लिए संभावना तलाशेंगे। इसके बाद उपराष्ट्रपति और राज्यसभा के सभापति जगदीश धनखड़ और कानून मंत्री kiran rijiju आदि का नाम लिए बगैर जस्टिस विक्रम नाथ ने अटॉर्नी जनरल को संबोधित करते हुए कहा, उच्च संवैधानिक पदों पर बैठे लोग खुलेआम कह रहे हैं कि Supreme Court का कॉलेजियम सिस्टम सही नहीं है। जस्टिस कौल ने 19 नाम वापस किए जाने के हवाले से कहा कि सरकार कह रही है कि हमारे पास कोई सिफारिश लंबित नहीं है, क्योंकि 19 नाम सरकार लौटा चुकी है। कोर्ट ने अपने आदेश में इस बात पर भी जोर दिया कि Supreme Court के फैसले के मुताबिक ही नियुक्त किए जाने वाले जजों का वरिष्ठता क्रम निर्धारित होना चाहिए। सभी इस कोर्ट के बनाए कानून का पालन करें जब तक कि कोई और कानून विधायिका ना बने। वहीं आपको बता दें कि कोर्ट के इस पूरे मामले पर द कश्मीर फाइल्स के डायरेक्टर विवेक अग्निहोत्री ने भी अपनी प्रतिक्रिया दी और उन्होंने इस पूरे, आप कह सकते हैं कि ये जो इनका बयान था कि इनके मंत्री, जो केंद्र के मंत्री इस तरीके से बयानबाजी करने से बचे, इस पर रोक लगाया जाए, विवेक अग्निहोत्री ने कोट करके लिखा कि Supreme Court को आखिर कौन एडवाइस देगा, who will advise the Supreme Court question mark. और उन्होंने हैशटैग नुपुर शर्मा लिखा, क्योंकि नुपुर शर्मा का जो बयान था सरतन से जुदा के नारे लगाए जा रहे थे, उस दौरान भी कोर्ट के अंदर जो है कुछ ऐसी टिप्पणियां की गई थी जिससे काफ़ी ज़्यादा नाराज़गी थी। उस कोर्ट के अंदर ये कहा गया था कि कहीं ना कहीं जिस तरीके से असंतोष है उसके पीछे नुपुर शर्मा की बयानबाजी है, यानी उन्होंने इनडायरेक्टली नुपुर शर्मा को ही जिम्मेदार ठहराया था। और इससे यह बात स्पष्ट हो गई कि कहीं ना कहीं जो जिस तरीके की टिप्पणियां कोर्ट द्वारा भी की जाती है सुनवाई के अंदर, भले वो अपने फैसले में कुछ ना लिखे, लेकिन जो टिप्पणियां की जाती हैं वो टिप्पणियां भी सही नहीं है। और इन मामलों को आखिर कौन उठाएगा और Supreme Court को आखिर कौन एडवाइस देगा? तो इससे आप समझ सकते हैं विवेक अग्निहोत्री का इशारा किस तरफ है, विवेक अग्निहोत्री क्या कहना चाहते हैं। तो यही पूरा मसला है, यही पूरा मामला है और इसे ही लेकर आपको बता दें कि सारी बातें जो है वो देखने के लिए मिल रही है। तो ये सारी चीज़ें जो है एक बार फिर कॉलेजियल सिस्टम को लेकर है, क्योंकि kiran rijiju की तरफ से यही बयान कहा गया था। उन्होंने कहा था कि आप अगर फाइल भेजेंगे तो हमारा काम सिर्फ साइन करना नहीं है, अगर ऐसा है तो आप नियुक्ति खुद ही कर ले, क्योंकि हम देखेंगे, हमें समझ आएगा, उसके बाद हम इस पर काम जो है आगे करेंगे। तो इससे ये बात कहीं ना कहीं स्पष्ट होती है कि एक तरह से ये जो बयानबाजी का दौर है, एक तरह से जो सारी चीज़ें कही जा रही है, क्योंकि कॉलेजियल सिस्टम की बात करें तो कई बार ये मुद्दे उठाए गए हैं कि Modi जी इस सिस्टम को बदले, सरकार जो है सिस्टम को बदले, क्योंकि ये सिस्टम एक एलियन सिस्टम है जिसे समझने में काफ़ी परेशानियां हो रही है। और यही कारण है कि इस सिस्टम को अगर बदला जा सकता है तो उसे तुरंत बदलना चाहिए, ताकि इससे बाकी लोगों का भी फायदा जो है देखने के लिए मिले। तो ऐसे में हमने आपको ये पूरा मामला जो है वो बड़े विस्तार से बताया है कि एक बार फिर Supreme Court ने कॉलेज सिस्टम को लेकर क्या कुछ बयानबाजी की है और क्या नसीहत जो है उन्होंने आ, सरकार को दी है। और अब इस पूरे मामले पर आपकी भी जो राय हो हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर साझा करें। धन्यवाद।